चलिए अभी हमने क्या क्या कवर किया? Kind of finance, long term, short term, medium. Long term 10 साल से ऊपर, मीडियम 1 से 10 साल, शॉर्ट टर्म 10 साल से कम, सॉरी 1 साल से कम। ऑनर फंड में तीन चीजें हैं, इक्विटी, प्रेफरेंस और रिटेन अर्निंग। ठीक है, इक्विटी क्या होता है? ये शेयर्स होता है जिसके ऊपर डिविडेंड दिया जाता है सबसे लास्ट में, और ये कंपनी रजिस्टर्ड करते टाइम पे जरूरी चाहिए ही चाहिए। प्रेफरेंस शेयर का होना जरूरी नहीं है, लेकिन इक्विटी शेयर का होना जरूरी है। प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर में डिफरेंस क्या क्या है? पहला फिक्स परसेंटेज है, फिक्स परसेंटेज नहीं है, इस पे आ, आपको बायबैक होता है, इसका रिडम्पशन होता है। ये ऑनर है, ये ऑनर नहीं है, इसके पास वोटिंग राइट है इक्विटी वालों के पास, प्रेफरेंस वालों के पास नहीं है। हम डिफरेंस देखेंगे और समझ में आ जाएगा। अब मैं डिबेंचर की बात करता हूं। कंपनी ना जब हर कहीं से पैसे लेके थक जाता है तो हर जगह से चाहता है कि हम पैसे को इकट्ठा करें, जहां से ज्यादा से ज्यादा हो बिजनेस को एक्सपेंशन करने के लिए। तो अब डिबेंचर की बात करते हैं। <coughs> डिबेंचर और बैंक लोन, <coughs> जिस दोनों का मैंने नाम दिया लॉन्ग टर्म डेप्ट, ये जितने भी है सारे लॉन्ग टर्म डेप्ट हैं। मैं डेप्ट की बात करता हूं, कर्जा। जो डेप्ट है आपका, कर्जा जो लोगे, हो सकता है आप बैंक से ले लो, और हो सकता है आप डिबेंचर से ले लो, और हो सकता है आप कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या पब्लिक डिपॉजिट, पब्लिक डिपॉजिट की बात करते हैं। ठीक है, बैंक से आप लोन लेने जाओगे तो बैंक का मेन काम ही क्या होता है हमारा, बैंक का बिजनेस कैसे चलता है, आप सभी के पैसे को वो अपने पास जमा करता है, और अगर आपने एफडी कराया तो आपको 6 या 7% देगा, लेकिन आप लोन लेने जाओ तो आपसे बैंक वाला 13-14% लेगा लोन। यानी कम रेट से कस्टमर से पैसे जमा करके कम ब्याज दर कस्टमर को दे देता है, जिससे लोन देता है उसको क्या देता है, हायर रेट पे। तो दो, दोनों का बीच का इंटरेस्ट है वही उसकी इनकम मानी जाएगी। तो बैंक से आप जब लेने जाओगे तो बड़े सारे डॉक्यूमेंटेशन तो करने ही है, साथ के साथ बैंक वालों ने बोला, मान लेते हैं कि आपको 100 करोड़ रुपए लोन चाहिए, तो बैंक वालों ने बोला जी आपसे 18% के हिसाब से ब्याज लिया जाएगा, 18% से, तो 100 करोड़ पे 18% 18 करोड़ रुपए का ब्याज होगा। आप अपना दिमाग लगाओगे आपको तो 100 करोड़ रुपए चाहिए, चाहे बैंक से मिले चाहे कहीं और से मिल जाए, लेकिन कम से कम ब्याज पे मिले वही मेरे लिए बेस्ट है। आपने क्या करा, <laughs> डिबेंचर पब्लिक को बोला कि पब्लिक, जितने भी पब्लिक है आप बैंक में एफडी कराते हो। पब्लिक ने बोला हाँ हम एफडी कराते हैं। आपको कितने इंटरेस्ट मिलता है? पब्लिक ने बोला हमें 10% मिलता है इंटरेस्ट। तो तो कंपनी ने बोला पब्लिक को कि एक काम करो, मैं आपको देता हूं 15%, आप मेरे पास पैसे दो, मैं आपको कितने परसेंटेज दूँगा? पंद्रह परसेंट। तो एक टाइम के लिए पब्लिक बोलेगा ये तो बड़ा बढ़िया है, बैंक में तो दस परसेंट मिल रहा है, मैंने एक लाख रखे हैं तो दस हजार ब्याज मिलता है और यहाँ पे कितना मिलेगा? पंद्रह हजार। तो पब्लिक यहाँ पे शिफ्ट हो सकता है। लेकिन जैसे ही इसके पास जाएगा डिबेंचर के पास, पब्लिक के माइंड में एक क्वेश्चन रेज होगा, अगर पैसे डूब गए तो बैंक के अंदर तो पैसे हमारे कम से कम सेफ है, कम मिल रहा है कोई बात नहीं, यहाँ दूँगा तो मेरे पैसे क्या हो सकते हैं, डूब सकते हैं। ये क्वेश्चन रेज हुआ किसके माइंड में? पब्लिक के माइंड में। पब्लिक ने बोला जी हम तो आपको पैसे नहीं देंगे, आपके पैसे डूब सकते हैं, क्या गारंटी है कि आप मेरे पैसे डूबने नहीं दोगे? कंपनी ने बोला कि आपको गारंटी चाहिए, गारंटी के रूप में आपको क्या चाहिए? उसने बोला कि आप कुछ ऐसा काम बताओ, ऐसा कुछ मुझे प्लान बताओ जिससे कि हमें विश्वास हो जाए मेरे पैसे नहीं डूबेंगे। तो कंपनी पता ही क्या करता है, कंपनी अपने सारे एसेट एक जगह पे रख देता है। एसेट्स रखने का मतलब उसके सारे डॉक्यूमेंट, जैसे बिल्डिंग है तो बिल्डिंग के पेपर, अगर उसके पास कोई इन्वेस्टमेंट है इन्वेस्टमेंट का पेपर किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास रख देगा जाके वो। और उस ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या है, वो जो होगा उसमें इन सभी में से एक पर्सन मेंबर होगा, कंपनी का एक मेंबर होगा, एक उसने एक तरीके से कमेटी या एक तरीके से बोर्ड बना दिया। अब इस बोर्ड के अंदर एक इसका मुखिया होगा, एक कंपनी का मुखिया होगा, एक गवर्नमेंट का अधिकारी होगा, तो सब मिला के एक तरीके से ग्रुप बन गया। और ये सारे जो यहाँ पे बिठाया जाएगा वो सिर्फ पेपर की निगरानी करेंगे। पेपर की क्यों निगरानी करेंगे? अगर कंपनी इस सब पब्लिक को बोले भाई जा तेरे पैसे नहीं देता जो मर्जी कर ले, तो ये सारे पब्लिक भागे भागे जाएँगे इनके पास, और ये क्या करेगा, इसके सारे एसेट्स एक एक करके बेच के इस सबके पैसे दे देगा। तो जो ये हमने एक गठन बनाया, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, एक बोर्ड बनाया, इसको बोलते हैं ट्रस्टी। इसे क्या बोलेंगे हम? ट्रस्टी। अब बताओ, मैं ऐसा प्लान लेके आया हूँ, क्या इसको विश्वास हो गया मेरे पैसे नहीं डूबेंगे? लग रहा है कहीं ना कहीं आपके पैसे नहीं डूब सकते। अगर कंपनी मना कर दे तो आपके पास कोई ऑप्शन है दोबारा रिकवर करने का? बिल्कुल, आप कहाँ चले जाओगे? अब यहाँ पे आपको डाउट भी नहीं है कि क्योंकि इसमें से आप में से भी तो एक बंदा है जो वहाँ पे रखवाली कर रहा है। तो डिबेंचर जो इशू किया जाता है वो सिक्योर्ड होता है। सिक्योर्ड का मतलब क्या है यहाँ पे? सिक्योर्ड का मतलब है कि जब हमने पैसे लिए कर्जे के रूप में तो वहाँ पे अपने सामान को गिरवी रख दिया, तो इसको क्या बोलते हैं हम? सिक्योर्ड डिबेंचर। और गिरवी रखने को अकाउंटिंग वर्ड में बोलते हैं मोर्टगेज।
लेकिन लॉ के लैंग्वेज में बोलते हैं चार्ज करना। लॉ के लैंग्वेज में क्या वर्ड होगा हमारा? चार्ज, ठीक है। तो डिबेंचर क्या होता है बेसिकली? कंपनी पैसे इकट्ठा करेगा, बैंक से क्यों नहीं ले रहा, डिबेंचर से क्यों ले रहा है? तीन परसेंट का फायदा है कंपनी का। बैंक से लेने गया जी पैसा की जरूरत है, आप गए बैंक में पैसे, बैंक ने बोला अठारह परसेंट लूँगा। पब्लिक को मैंने कुछ ऐसा स्कीम बताया, बैंक वाला भी तो ये सारा डॉक्यूमेंट रखेगा ही रखेगा। पब्लिक के पास गए, पब्लिक कितने में देने को तैयार हो गया? पंद्रह परसेंट में। तो मैं कहाँ से पैसा ले लूँ? पब्लिक से ले लूँगा, ठीक है। कितने परसेंट में? पंद्रह। एक होता है पब्लिक डिपॉजिट। पब्लिक डिपॉजिट में बोलूँगा आप मेरे पास पैसे जमा कर दो, मैं कोई सामान गिरवी नहीं रखूँगा भाई, लेकिन आपको मान लो मैं देता हूँ पंद्रह, पंद्रह की जगह मैं सोलह दे रहा हूँ, तो अब जिसको लगता है भाई कंपनी में पैसे डूबने वाले नहीं है, वो क्या कर देगा? पब्लिक डिपॉजिट कर देगा। सोलह परसेंट मिल रहा है, ज्यादा परसेंटेज है, लेकिन उसके पास सिक्योरिटी नहीं होगी। तो डिबेंचर क्या होता है बेसिकली? ऐसा कोई भी इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट का मतलब कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो लोगों को देखे और पैसे ले लिए जाए, उसको जो डॉक्यूमेंट आपके पास है उसको क्या बोलेंगे? डिबेंचर। और वो डॉक्यूमेंट हो सकता है कि मैंने गिरवी रख करके आपसे पैसे लिए हो, और ऐसा भी पॉसिबल है कि बिना गिरवी रख के लिया हो, तो उसे क्या बोलेंगे हम? डिबेंचर बोलेंगे। तो डिबेंचर की डेफिनेशन में भी यही गिवन है, एनी काइंड ऑफ स्टॉक और एनी काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट जिसको मैं लिख के आपको दे दूँ, वो सारा का सारा क्या माना जाएगा? डिबेंचर। मान लो मैंने बोला भाई मुझे दस हजार रुपए दे दो, जरूरत है, आपको मैंने एक पेपर पे लिख के दे दिया कि मैं आपको पैसे दे दूँगा, ये आपको पकड़ा दिया मैंने, ये डिबेंचर है, मैंने कर्जा लिया है आपसे। तो जो एनी काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट उसे क्या बोला जाएगा? डिबेंचर। अब क्वेश्चन रेज होता है सर एक बॉन्ड वर्ड भी सुना है, तो जैसे रिलायंस लिमिटेड है, तो रिलायंस आपने थोड़ा पढ़ा हो अगर, तो रिलायंस कौन सी कंपनी है? प्राइवेट है बिल्कुल, मतलब पूरा का पूरा किसका है? सोल किसी ना किसी एक पर्सन या फिर गवर्नमेंट का कोई इसमें हस्तक्षेप नहीं, नहीं है, तो प्राइवेट है। और ऐसे मान लो मैं गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों को मिला के जो बनाते हैं उसको बोलते हैं पब्लिक सेक्टर कंपनी। तो अगर पब्लिक एसबीआई है, एसबीआई में गवर्नमेंट भी है पब्लिक दोनों है, एसबीआई ने अगर डिबेंचर इशू करा तो वो बोलेगा जी मैं तो डिबेंचर नाम नहीं दूँगा, हम तो थोड़े अलग हैं आपसे, तो मैं इसको बॉन्ड बोलूँगा। क्या बोलूँगा मैं? बॉन्ड। लेकिन वही रिलायंस ऐसे पैसे इकट्ठा कर रहा है तो वो बोलेगा भाई मैं तो आपसे अलग हूँ, तो मैं अपने उसको क्या नाम दूँगा? डिबेंचर। तो डिबेंचर और बॉन्ड अलग अलग नहीं होता, डिबेंचर और बॉन्ड क्या है? एक ही है, बस पैसे को इकट्ठा करने का तरीका है अलग अलग। इसके ऊपर एक फिक्स परसेंटेज होता है। अभी आपको मैंने ईबीआईटी, ईपीएस, ईबीआईटी, ईएटी करवाया था। सबसे पहले क्या माइनस हुआ था?
किस पे? डिबेंचर पे। तो सबसे पहले राइट होता है इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर का, फिर राइट आता है प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, लास्ट में किसका राइट आता है? इक्विटी का। तो आप लॉन्ग टर्म डेप्ट भी ले सकते हो, लॉन्ग टर्म यानी लंबे समय के लिए, या तो डिबेंचर से पैसा इकट्ठा कर सकते हो, या फिर बैंक से लोन ले सकते हो, या पब्लिक डिपॉजिट से ले सकते हो। थर्ड ऑप्शन होता है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। बताओ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होता है? किसी को पता? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, स्पेशलाइजेशन छोड़ दो आप, क्या है ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होगा?
गिरवी रख के जो चीज।
कर्जा लेना, कर्जा होता है, गिरवी रख के क्या होता है, फर्क क्या है? ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कहीं आपने देखा है? बताओ कोई एग्जांपल। मुथूट फाइनेंस, तो क्या खासियत है उसमें? जो
गोल्ड सोना रख के आप कोई सी ज्वेलरी वेलरी रख के
वो तो बैंक में भी किया जा सकता है, तो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में क्या डिफरेंस रह गया?
बैंक में ज्वेलरी रखती नहीं है।
बैंक वापस नहीं
रखते हैं।
सभी नहीं रखते ना यार।
देखो अब सिंपल सा डिफरेंस देखो, बैंक के अंदर हमारे पैसे भी जमा किए जाते हैं और लोन भी लिए जाते हैं, उसको बैंक बोलते हैं। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वाले आपके पैसे जमा नहीं करेंगे। आप जाओगे मुथूट फाइनेंस में, बोलेगा मेरे पास एक लाख रुपए जमा कर लो, वो बोलेंगे नहीं कर सकते। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सिर्फ कर्जा देने का काम करता है और बैंक जो है वो दोनों काम करता है, कर्जा लेने का भी और कर्जा देने का भी। तो यही मेजर डिफरेंस रहता है इसमें। तो हम क्या सीख रहे हैं कि जब बिजनेस चलाएँगे तो बिजनेस चलाने के लिए आपको पैसे की जरूरत है, तो पैसे की जरूरत को आप पूरा कहाँ से कर सकते हो? ऑनर फंड से, इक्विटी से कर सकते हो, प्रेफरेंस से कर सकते हो, रिटेन अर्निंग से कर सकते हो। दूसरा किससे कर सकते हो? डिबेंचर से। डिबेंचर क्या होता है? एक कंपनी।